Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं आलू मटर गाजर की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी और बिल्कुल नए तरीके से बना रहे हैं। इस तरह से तो आपने कभी भी बनाकर नहीं खाई होगी। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं किस तरह से बनाएंगे इसे अपने घर पर। तो गैस की फ्लेम ऑन कर दी मैंने, रख दिया है पैन और तीन बड़े चम्मच डाल दिए हैं ऑयल। ऑयल हल्का सा गर्म हो चुका है, डाल देते हैं इसमें दो चुटकी हींग और आधा चम्मच डाल रही हूँ साबुत जीरा। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से ऑयल में थोड़ा भून लेते हैं। अब हम डाल देंगे इसमें हमारी धुली हुई गाजर और आलू, जिसे मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ़ करके छील कर कट कर लिया है, और डाल देते हैं इसे ऑयल में। तो हमें करना क्या है, हमें इसे हल्का सा फ्राई करना है। तो हींग का जब तड़का लग जाता है ना तो फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तो गाजर आलू में बहुत ही अच्छी तरह से हींग का फ्लेवर आ जाएगा। और इसे हम कम से कम तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेते हैं। कलर इसका बिल्कुल चेंज नहीं करना है हमें, सिर्फ हल्का भूनना है ताकि इसके ऊपर एक अच्छी सी ऑयल की लेयर आ जाए और बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी से ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी। तो तीन से चार मिनट हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। तो चलाते हुए ही भुनना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट पूरे हो चुके हैं। बस इससे ज़्यादा हमें और भूनने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बढ़िया कलर आपको दिखाई दे रहा है। निकाल लेते हैं इसे प्लेट पर। और अब देखिए उसी ऑयल में हम लगाएंगे तड़का। तो मैंने वन फोर्थ टी स्पून के करीब डाल दिया इसमें मेथी दाना और एक तेज पत्ता। इन्हें भी अच्छी तरह से भून लेते हैं ऑयल में और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। तो अब हम डालेंगे इसमें कटे हुए प्याज। तो दो प्याज थे जिसे मैंने कट कर लिया है और प्याज को भी भून लेते हैं। तो देखिए प्याज का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है, आप देख ही रहे हैं। तो अब डाल दिया मैंने इसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। आप कट करके भी लहसुन अदरक इसमें ऐड कर सकते हैं। तो इन्हें भी अच्छी तरह से भून लेंगे जिंजर गार्लिक को, जब तक इसका कच्चा फ्लेवर ख़त्म ना हो जाए। तो लीजिए लहसुन अदरक भी हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हमें डालना है इसमें हमारे कटे हुए टमाटर। तो दो टमाटर हैं और दो हरी मिर्च ले ली है मैंने, जिसे बीच में से कट कर लिया है। और मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से। मसाला अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है हर सब्ज़ी के लिए, क्योंकि मेन तो मसाला ही होता है, बेस तो मसाला ही होता है, तभी सब्ज़ी अच्छी टेस्टी बनती है।
तो अब हम डालेंगे इसमें हमारे कुछ बढ़िया से मसाले। तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। साथ में डाल देते हैं वन फोर टीस्पून के करीब हल्दी पाउडर। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच ही डाल दूँगी इसमें मैं धनिया पाउडर। मसाले कम से कम इस्तेमाल कीजिएगा, ज़्यादा मसाले, ज़्यादा क्वांटिटी में मसाले मत लीजिएगा, मसाले सेहत के लिए ज़्यादा हानिकारक होते हैं। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं इसे। तो अब हमें इस मसाले को अच्छी तरह से पकाना है। तो पकाने के लिए मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा इसमें डाल देती हूँ पानी। तो फ्लेम इसकी अब कर देंगे बिल्कुल लो और ऊपर से कर देंगे इसे कवर और इसे पकने देंगे कम से कम सात से आठ मिनट आराम से लो फ्लेम पर। तो बहुत ही बढ़िया हमारा मसाला ये तैयार हो जाएगा। बीच बीच में चलाते भी रहेंगे, चेक कर लेंगे। तो छोड़ देते हैं इसे सात से आठ मिनट। तो देखिए फ्रेंड्स, ऑयल सेपरेट हो चुका है ना, आपको दिखाई दे रहा है। तो सात से आठ मिनट पूरे हो चुके हैं। मसाला हमने बहुत अच्छी तरह से भून लिया है। बस इसे और ज़्यादा हमें भूनने की ज़रूरत नहीं है। मसाला हमारा पक चुका है, बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आने स्टार्ट हो चुकी है। तो अब हम डालेंगे इसमें हमारे मटर। तो मैं फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि हाफ़ कुक होते हैं तो जल्दी से पक भी जाते हैं। अगर आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे पहले मटर को अच्छी तरह से थोड़ा पका लीजिए, बाद में ही गाजर और आलू इसमें मिक्स कीजिए। तो मैं फ्रोज़न का इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए मैं इसमें साथ में ही डाल दूँगी हमारी फ्राई की हुई गाजर और आलू। और अभी अच्छी तरह से इसे करेंगे मिक्स। कलर देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया लग रहा है, बहुत ही टेस्टी हमारी ये सब्ज़ी इस तरह से बनकर तैयार होती है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो अब हमें इसे 10 मिनट पूरा लो फ्लेम पर कवर करके पकाना है। बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। तो वेट करते हैं 10 मिनट। तो 10 मिनट पूरे हो चुके हैं। सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छी तरह से पक चुकी है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। तो मैं आपको आलू भी दिखाती हूँ। आलू बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। ये देखिए आराम से टूट रहा है। तो सब्ज़ी हमारी ज़बरदस्त बन चुकी है। अब डालते हैं इसमें गरम मसाला। मसालों में मसाला, गरम मसाला साथ में ही डाल देते हैं हरा धनिया काफ़ी सारा और कर देते हैं इसे अच्छी तरह से मिक्स। फ्रेंड्स, दाल हो, दही हो, जिसमें पकौड़ियाँ हो और साथ में हो आलू गाजर मटर की सब्ज़ी, तो मज़ा ही आ जाए। गर्मा गर्म रोटी हो और इसके ऊपर लगा हो घी। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो मुंह में तो आ गया पानी, तो मैं आपको नज़दीक से भी दिखाती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं ना, आप इसे तंदूर की रोटी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगी।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी सिंपल सिंपल वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी दोस्तों। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।